आवे स्टूडेंट, की हाल चाल तुहाडे? C U T C U T C U T C U T, ठीक है, जान खा रखे cuet ने कि cuet की तैयारी कैसे करें, कैसे करें cuet की तैयारी। क्या हम इलेवन ट्वेल्थ की बुक से, एन सी ई आर टी की बुक से हम तैयारी कर सकते हैं cuet की, कैसे हमें तैयारी करनी है? तो भाई सबसे बढ़िया सोल्यूशन मैं आपको बताऊंगा। आपको मैं ये बुक सजेस्ट कर रहा हूँ, इस बुक को आप बाय करिएगा, पी डी एफ है और ई बुक है, इसको बाय करिए। इसके साथ साथ में ध्यान रखिए मेरी बात को, इसके साथ साथ में आपको G K, current affair, social affair, ये भी आपको स्टडी करना है। और अगर आप कोशिश हो तो हम न्यूज़ देखिएगा, ठीक है, न्यूज़पेपर पढ़िएगा, ऐसा जो कंटेंट है ना इसको कंज्यूम करिएगा। आपको कुछ भी इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, घबराओ मत इससे, cuet से, समझ गए। इतना डर जाओगे तो क्या पेपर दे के आओगे आप वहाँ पर। मेरी बात को समझने की कोशिश करो, आराम से पढ़ो, रिलैक्स होकर। अगर आप सब आपके पास में इलेवन ट्वेल्थ की बुक्स हैं पेंटिंग की, तो आप उन्हें भी पढ़ते रहिएगा साथ साथ में। देखो क्या पूछेंगे cuet के अंदर, कुछ नहीं है, बस उसके अंदर आपका आर्ट हिस्ट्री आपका क्लियर होना चाहिए, कुछ आपसे मेंटल एबिलिटी टेस्ट आपसे लिए जाएंगे, ठीक है, तो जनरल नॉलेज से रिलेटेड यही सब लमसम थोड़ा सा मिक्सर सा, जिससे आपका जो आपकी एबिलिटी है वो टेस्ट हो पाए। ये है cuet और कुछ नहीं है cuet. समझ गए मेरी बात को? इतना घबराओ मत, पढ़ोगे तो करके आ जाओगे, ठीक है, नहीं पढ़ोगे तो कुछ नहीं पाओगे। मेरी बात को ध्यान रखना, पढ़ोगे तो करके आ जाओगे, नहीं पढ़ोगे तो कुछ नहीं पाओगे, घर में ही बैठे रह जाओगे। तो बहुत अच्छा है कि वो बन चुका है। समझ में आ गई मेरी बात को? तो ऐसे आप तैयारी करिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। bfa से रिलेटेड कुछ भी आपके डाउट हो, समझो कुछ भी आपके डाउट हो, कोई भी आपका क्वेश्चन हो, आप जो है कमेंट बॉक्स भर दीजिएगा। और जैसे ही, और देखिए यार, देखो एक काम करा करो, जब आप लिखते हो ना एक तरीके से लिखो, उसमें जो है आगे पीछे ऐसे वर्ड करके मत लिखो, कुछ दूसरी लैंग्वेज में देखो मेरे को समझ में नहीं आ पाती है। आप अच्छे से उसमें वे में लिखोगे, हिंदी में लिख दो, इंग्लिश में लिख दो, ठीक है, इवन उर्दू में लिख दो, पंजाबी में लिख दो तो वो समझ जाऊँ, हरियाणवी में लिख दो ये भी समझ जाता हूँ मैं लैंग्वेज, बट और अगर आप अदर लैंग्वेज में लिखोगे तो समझ नहीं आ पाता है, ठीक। लैंग्वेज में आप लिख दीजिएगा, मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा, क्योंकि उसमें टाइप करने में आप अच्छे से समझ भी नहीं पाओगे, तो इसलिए मैं वीडियोस बना देता हूँ। अगर आपको मेरे से कोचिंग चाहिए या ये बुक चाहिए, ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, इसको बाय कर लीजिएगा। और कोचिंग से रिलेटेड भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तैयारी करो आराम से, ठीक है, टेंशन नहीं लेने का बिल्कुल भी, मस्त होके काम करो, पढ़ो डेली, आप एक डेढ़ घंटे आप तैयारी करा करो, ठीक है, एक घंटे बहुत होता है, ठीक है। सोने से पहले कर लो, सोने से पहले एक बार पढ़ लोगे बुक को तो ईजीली हो जाएगा। एम सी क्यू टाइप के क्वेश्चन आते हैं, ओ ओ एम आर शीट होती है वहाँ पर, ध्यान रखिएगा, पचास क्वेश्चन के आस आसपास आएंगे, पचास अस्सी ऐसे क्वेश्चंस होते हैं, और देखते हैं जब इस बार क्या आता है कॉलेज के लिए, ठीक है। और रही बात जामिया की, जामिया के तो अपना ही थ्योरी टेस्ट लेता है अलग, ठीक है। कोशिश ये करिएगा कि इंग्लिश में पढ़ने की कोशिश करिएगा, क्योंकि मोस्टली जो कॉलेजेस है ना इंग्लिश में, जैसे जामिया इंग्लिश में ही देता है अपना थ्योरी का जो पेपर होता है। अगर आपको बहुत ज़्यादा इशू है इंग्लिश के अंदर तो आप इंग्लिश वाली चीज़ों को जो है ट्रांसलेट कर लीजिएगा गूगल पे जाकर, ठीक है, तो उससे आपको समझ में आ जाएगा, हिंदी में भी आप समझ सकते हो। बाकी इंग्लिश को अपने धीरे धीरे करते हुए आप स्ट्रॉन्ग करिएगा, क्योंकि बहुत सारी ऐसी बुक्स हैं जो इंग्लिश के अंदर लिखी गई हैं और काफ़ी अच्छी हैं। हिंदी वर्जन थोड़ा मुश्किल मिल पाता है। ये मैं अपनी बीती बता रहा हूँ आपको, क्योंकि मैं भी एक हिंदी मीडियम से पढ़ा हुआ स्टूडेंट हूँ। तो जब मैं कॉलेज में वगैरह में गया था या मैं जब तैयारी कर रहा था तो वहाँ मुझे बड़ा जो है, अब पहले, अब तो गूगल बहुत सही हो गया, पहले मेरे पास में नेट भी नहीं था तो बड़ा प्रॉब्लम होती थी, यानी कि ट्रांसलेट करने में, उसको समझने में, क्योंकि ज़्यादातर बुक्स लाइब्रेरी वगैरह में जो होती थी वो इंग्लिश में होती थी हमारी, तो मेरे को असाइनमेंट बनाने में इन सब चीज़ों में काफ़ी जो है इशू होता था। पर धीरे धीरे अब हम भी प्रैक्टिस करते रहे तो थोड़ी ठीक हो गई, थोड़ी बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ी ठीक हो गई इंग्लिश। बाकी हम भी आपकी तरह ही देसी बंदे हैं, नॉर्मल। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। Thank you for watching, bye bye.